Hello friends, I am Ashutosh, you are watching online education. तो आज हम लोग देखने वाले हैं रदरफोर्ड के एक्सपेरिमेंट के बारे में। रदरफोर्ड एक्सपेरिमेंट करके कैसे मतलब एटम को निकाला, एटम के बारे में उसने जाना, और दूसरा बात उसका एक्सपेरिमेंट करके वो क्या डिसीजन पे आया, मॉडल कैसे उसने प्रस्तुत किया। तो देखिए, टाइम था 1911, मतलब बहुत ही पहले। तब ना था मॉडर्न टेक्नोलॉजी, ना था मॉडर्न जो डिवाइस, जिससे ना था मॉडर्न लैब। तो सिंपल सा एक एक्सपेरिमेंट उसने किया। इधर था अल्फा पार्टिकल देने वाला एक सोर्स, इधर से अल्फा पार्टिकल निकलता था। First of all alpha particle होता क्या है ये पहले देखते हैं। अल्फा पार्टिकल होता है हीलियम टू प्लस आयन, मतलब एक हीलियम का स्ट्रक्चर को अगर देख ले तो इसमें क्या होता है, न्यूक्लियस होता है जिसमें दो प्रोटॉन और दो न्यूट्रॉन रहता है, और उसमें उसके बाहर एक इलेक्ट्रॉन, मतलब इलेक्ट्रॉन का एक सेल रहता है जिधर दो इलेक्ट्रॉन रहता है। अगर ये दो इलेक्ट्रॉन का अगर निकाल दे तो क्या मिलेगा हम लोगों को, सिर्फ ये न्यूक्लियस पार्ट, मतलब एच ई टू प्लस, इसी को बोलते हैं अल्फा पार्टिकल। अब ये अल्फा पार्टिकल देने वाला एक सोर्स है। इधर एक थीन गोल्ड प्लेट था, तो गोल्ड क्यों लिया गया था? देखिए, गोल्ड लेने का कारण ये है कि गोल्ड को अगर हम लोग कोशिश करें उसको बार-बार मार के हम लोग पतला थीन प्लेट बना सकते हैं, और कोई मेटल में ये पॉसिबिलिटी नहीं है। थर्ड क्या था, इधर एक देख रहे हैं ना राउंड शेप में जो देख रहे हैं आप, ये था जिंक ऑक्साइड का एक बैरियर, जिंक सल्फाइड का एक चादर। तो इसमें क्या होता था, देखिए रदरफोर्ड ने क्या किया, इधर से अल्फा पार्टिकल को थ्रो किया, सीधा अल्फा पार्टिकल गया, गिरा किसमें, गोल्ड प्लेट में। गोल्ड प्लेट में गिरने के बाद इधर से अल्फा पार्टिकल ये पार्ट जो गोल्ड प्लेट को क्रॉस करके कोई इधर से, कोई इधर से, कोई इधर से, कोई इधर से, और कुछ कुछ पार्टिकल इसको क्रॉस ना करके रिवर्स आ रहा था। ठीक, तो देखा क्या, फिर से बोल रहा हूँ, अल्फा पार्टिकल छोड़ने के बाद हम लोग क्या पाए, मैक्सिमम जो अल्फा पार्टिकल है गोल्ड प्लेट को क्रॉस करके इधर से, कोई इधर से, कोई इधर से, कोई इधर से जा रहा था, और कुछ कुछ alpha particle, few alpha particles जो रिवर्स आ रहा था। कुछ तो 90 डिग्री एंगल लेके रिवर्स आ रहा था, कुछ कुछ ऐसा भी था कि 180 डिग्री एंगल लेके भी रिवर्स में आ रहा था, पूरा का पूरा रिवर्स हो रहा था। अब ये जो अल्फा पार्टिकल जब ये जिंक सल्फाइड के जो पर्दा था उसके ऊपर जब गिरता था तो इधर छोटा छोटा स्पार्क होता था। ये स्पार्क को देख के हम लोग पहचान पाते कि अल्फा पार्टिकल का डायरेक्शन किधर था। ये हम लोगों को जिंक सल्फाइड वाला जो लेयर है वो हम लोगों को पता था कि अल्फा पार्टिकल का डायरेक्शन किस दिशा में है। ये था अल्फा ये रदरफोर्ड का एक्सपेरिमेंट। तो एक्सपेरिमेंट होने के बाद Rutherford Model कैसे बनाए देखिए। फर्स्ट ऑफ ऑल मान लीजिए इधर अल्फा पार्टिकल आ रहा था, ठीक। अल्फा पार्टिकल आने के बाद ये अल्फा पार्टिकल पूरा इधर से रिवर्स कर गया 180 डिग्री, या इस तरह कुछ रिवर्स करेगा। क्यों रिवर्स करेगा, क्यों रिवर्स करेगा ये सोचना चाहिए। देखिए न्यूक्लियस वाला जो पार्ट है वो बहुत ही घना और वजनदार पार्ट है, तो एक अल्फा पार्टिकल जब इसको टकराता है तो वो रिवर्स में चला आता है। तो मान लीजिए इधर एक वॉल है, आप कैसे कंसीडर करोगे, देखिए इधर एक वॉल है, आप एक फ्यूज बॉल को अगर इधर थ्रो करेंगे तो क्या होगा, वॉल में ये टकरा के रिवर्स आएगा, नहीं तो इधर से आएगा, नहीं तो इधर जाएगा। कुछ इसी तरह अल्फा पार्टिकल ये वॉल में टकरा के रिवर्स आ रहा था, कुछ कुछ 180 डिग्री एंगल में रिवर्स आ रहा था, कुछ उससे कम। ठीक, जो अल्फा पार्टिकल ऐसे चला गया, मानो कि किसी के टच में ना आया, तो सीधा जा रहा था। तो उसी लिए एक्सपेरिमेंट में हम लोग क्या देख रहे थे, मैक्सिमम अल्फा पार्टिकल जो सीधा निकल रहा था। मैक्सिमम अल्फा पार्टिकल क्या करेगा, सीधा निकल जाएगा। तो एक सिनारियोस ए है, एक नंबर, दो नंबर सिनारियोस ये है, और थर्ड क्या है, कुछ कुछ अल्फा पार्टिकल ऐसे जो डायरेक्शन है, डायरेक्शन के में ना जाके थोड़ा वो टेढ़ा जा रहा था, बाहर की ओर जा रहा था। तो ये है थर्ड सिनारियोस। ये तीन कंडीशन को देख के रदरफोर्ड को समझ में आया कि अल्फा पार्टिकल जो जा रहा है तो ये ऐसे बिहेव करने का कारण के लिए उन्होंने लॉजिक खड़ा किया। क्या क्या लॉजिक था? फर्स्ट, एक नंबर लॉजिक में उसने बोला, उन्होंने क्या बोला कि देखिए जो अल्फा पार्टिकल ऐसे जाके पूरा 180 डिग्री एंगल में रिवर्स आ रहा है, मतलब एटम में ऐसा कुछ पोजीशन होगा, ऐसा कुछ एरिया होगा जो बहुत ही घना और हैवी वेट होगा, उसमें अल्फा पार्टिकल टकरा के 180 डिग्री या उससे कम कुछ एंगल में रिवर्स आ रहा है। तो उसने पा लिया कि एक ऐसा स्थान है जिसमें, जिसको उन्होंने बोला केंद्रीन या न्यूक्लियस पार्ट, जिसमें क्या है, न्यूट्रॉन और प्रोटॉन रहता है। न्यूट्रॉन प्रोटॉन के बाद तब नहीं आया था, तो न्यूक्लियस पार्ट इसको बोला। दूसरा जो सिनारियोस था स्ट्रेट जाने वाला, सेकेंड पॉइंट से ये डिसीजन में आया कि maximum number of alpha particle straight ही जा रहा था। इसे क्या डिसीजन में आया कि एक एटम का मैक्सिमम प्लेस क्या है, वैकेंट है, maximum to maximum place vacant है, इसीलिए वो सीधा निकल जा रहा था। इसको थोड़ा इस इमेज से देखिए, मान लीजिए ये वॉल में एक बड़ा विंडो है, आप इसमें बॉल थ्रो कर रहे हो तो क्या होगा, विंडो से सीधा ये बॉल निकल जाएगा क्योंकि इधर कोई बैरियर नहीं है। लेकिन जो बॉल इधर टकराएगा वो रिवर्स करेगा, है कि नहीं। तो सेकेंड कंडीशन वाला और फर्स्ट कंडीशन में क्या पाया हम लोग, फर्स्ट कंडीशन से ये पाया कि एक प्लेस ऐसा है जिसको हम न्यूक्लियस बोलेंगे, जो है बहुत ही घना, हेवी वेट, जिसका साइज बहुत ही छोटा है रिस्पेक्ट टू the atom का कुल साइज, एटम का कुल साइज से ये न्यूक्लियस वाला पार्ट बहुत ही छोटा है। दूसरा पॉइंट क्या पाया, दूसरा पॉइंट ये पाया गया कि मैक्सिमम प्लेस एटम का क्या है, वैकेंट है। ठीक, थर्ड सिनेरियोस हम लोगों को ये दिखाई रहा था कि कुछ कुछ अल्फा पार्टिकल वो सीधा भी नहीं जा रहा था, रिवर्स भी नहीं कर रहा था, थोड़ा बाहर की ओर वो निकल रहा था। तो थर्ड सिनेरियो से क्या पता चलता है कि देखिए अल्फा पार्टिकल है हीलियम टू प्लस आयन, मतलब अल्फा पार्टिकल का चार्ज क्या है, पॉजिटिव चार्ज है। क्लियर। आप न्यूक्लियस का चार्ज अगर पॉजिटिव होगा तब क्या होगा, दो पॉजिटिव चीज, ये मान लीजिए न्यूक्लियस पॉजिटिव चीज चार्ज वाला न्यूक्लियस, और इधर से गुजर रहा है, क्लोज से गुजर रहा है पॉजिटिव चार्ज वाला अल्फा, तो दोनों पॉजिटिव चार्ज क्या करेगा, रिपल्सन करेगा। तो इससे क्या होगा, इसका जो डायरेक्शन होगा धीरे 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 करके दूर चला जाएगा, क्योंकि रिपल्सन कर रहा है ना, बाहर की ओर टकल रहे, इधर भी ऐसे। तो इसीलिए कोई कोई अल्फा पार्टिकल सीधा ना जाके थोड़ा टेरी मतलब न्यूक्लियस से थोड़ा दूर से गुजर रहा था। तो तीनों डिसीजन से रदरफोर्ड ने एक मॉडल भी क्रिएट किया, ठीक है। मॉडल एक मोटा मोटा मतलब एकदम सिंपल स्ट्रक्चर था, उसमें कोई डिटेल कोई कुछ नहीं था, मतलब डिटेल में कुछ नहीं था कि कैसे न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस में पॉजिटिव चार्ज तो है, ठीक है, पॉजिटिव चार्ज किसके लिए है, इलेक्ट्रॉन जो है, इलेक्ट्रॉन का जो एरिया है इसको इलेक्ट्रॉन जोन बोल रहा था, ठीक है, और इसको बोल रहा था न्यूक्लियस जोन। तो इलेक्ट्रॉन का जो जोन है, तो इलेक्ट्रॉन कैसे है, कितना इलेक्ट्रॉन है, कहाँ पर है, ये सब डिटेल्स कुछ नहीं था रदरफोर्ड के स्ट्रक्चर में, होना भी नहीं चाहिए था क्योंकि एकदम बेसिक मॉडल था, मतलब एकदम स्टार्ट में वो महान साइंटिस्ट था, इसीलिए इसको सोच पाया कि ऐसे हो सकता है। तो हम लोगों को एक नया दिशा देखा, एक नया अध्याय chemistry में ऐड हो गया। तो उसके बाद देखिए रदरफोर्ड का जो स्ट्रक्चर का लिमिटेशन भी है। लिमिटेशन क्या है? तो लिमिटेशन में क्या देखते हैं, देखिए अगर एक पॉजिटिव चार्ज को बीच में रखे अगर कोई नेगेटिव चार्ज घूम रहा हो, क्लियर, मान लीजिए ये है नेगेटिव चार्ज, मान लीजिए ये नेगेटिव चार्ज वाला एक पार्टिकल है, बीच में क्या है, पॉजिटिव चार्ज है। अगर मैक्सवेल ने ये दिखा दिया था, बहुत पहले ही दिखा दिया था रदरफोर्ड के पहले, कि एक नेगेटिव चार्ज अगर कोई पॉजिटिव चार्ज को बीच में रख के घूम रहा होगा तो क्या करेगा ये electron, negative charge continuously energy छोड़ेगा, कंटिन्यूअसली वो एनर्जी को रिड्यूस करेगा, छोड़ेगा। तो क्या होगा, देखिए इसका कॉन्सेप्ट के लिए मैं एक शानदार सी चीज आपको दिखाता हूं। मान लीजिए एक एक स्टिक है, ठीक, ये क्या है, एक स्टिक है, और स्टिक से जुड़ा है एक रस्सी, रस्सी के आगे एक बॉब या मेटल की बॉल बंधा हुआ है। अगर आप इसको फुल फोर्स से घुमाओगे तो ये ऐसे घूमेगा, स्टिक मिडिल में रहेगा और ऐसा घूमता रहेगा, क्लियर। जितना आप एनर्जी कम लगाओगे वो धीरे धीरे क्या आएगा, नीचे आएगा।
और ऐसे छोटा सर्कल बना के वो घूमेगा। मतलब जितना एनर्जी लेवल आप इसमें जितना एनर्जी लेवल इसमें होगा, जितने एनर्जी इसमें होगा मोशन में, उतना ये डिस्टेंस भी बड़ा होगा। और जितना एनर्जी कम होगा, उतना ये रेडियस से मतलब ये स्टिक से डिस्टेंस उतना कम होगा। तो देखा जाए ऊपर से अगर इधर, यहाँ से अगर ऊपर से अगर हम देखें तो क्या दिखाई देगा? जब फुल एनर्जी में वो घूम रहा था, बड़ा सर्कल था, तब क्या था? बड़ा सर्कल था। जितना एनर्जी कम हुआ तो छोटा सर्कल आया मतलब इतना छोटा सा एक सर्कल बनाया। और भी एनर्जी लेवल कम होगा तो और भी छोटा सर्कल होगा, और भी एनर्जी कम होगा तो और भी छोटा सर्कल होगा। तो क्या हुआ, ये इलेक्ट मतलब नेगेटिव चार्ज इधर रदरफोर्ड में मान लीजिए ये अगर इलेक्ट्रॉन है तो नेगेटिव चार्ज है और ये पॉजिटिव चार्ज वाला न्यूक्लियस है, तो एक इलेक्ट्रॉन नेगेटिव चार्ज जो एक पॉजिटिव चार्ज न्यूक्लियस को बीच में रख के घूम रहा है, तो ये इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, कॉन्टिन्यूअसली एनर्जी को रिड्यूस करेगा, तो इसका एनर्जी लेवल डाउन में जा रहा है। तो क्या होगा, ये रेडियस धीरे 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 छोटा होगा, होते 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 क्या होगा, इसमें गिर जाएगा। मतलब इलेक्ट्रॉन और न्यूक्लियस में जो डिस्टेंस था वो डिस्टेंस कुछ ही चंद सेकंड में, कुछ ही सेकंड तो छोड़िए, सेकंड का भी फ्रैक्शन टाइम में ये डिस्टेंस ज़ीरो हो जाएगा। मतलब जो स्ट्रक्चर रदरफोर्ड ने बनाया, रदरफोर्ड ने जो स्ट्रक्चर बोला, बोले हम लोगों को कि ये स्ट्रक्चर दिए, ये स्ट्रक्चर तभी के तभी खत्म। क्यों? इसका इलेक्ट्रॉन और जो न्यूक्लियस, इसका डिस्टेंस ही नहीं बचा। तो ये था रदरफोर्ड का लिमिटेशन स्ट्रक्चर का, ठीक है। तो इसके आगे चलिए और एक चीज़ देखते हैं कि रदरफोर्ड और जो सोलर सिस्टम है, रदरफोर्ड का जो एटॉमिक मॉडल है और जो सोलर सिस्टम है, इसे सिमिलरिटी और डिसिमिलरिटी क्या है। सिमिलरिटी देखिए, इसमें जो सूरज, वो सूरज बीच में रहता है, ठीक, और उसके चार पास जो पृथ्वी, सैटर्न, यूरेनस जो भी है वो घूमता है, ठीक है कि नहीं। इधर भी एक न्यूक्लियस होता है, उसके चारों पास इलेक्ट्रॉन घूमता है। तो ये कुछ मिल पाया हम लोग ने। डिसिमिलरिटी क्या होगा, सूरज में कोई चार्ज नहीं है और अर्थ इसमें भी कोई चार्ज नहीं है, लेकिन इधर न्यूक्लियस का पॉजिटिव चार्ज है और इलेक्ट्रॉन का नेगेटिव चार्ज होता है। पृथ्वी का एक चाँद होता है, है कि नहीं? लेकिन इलेक्ट्रॉन का ऐसा कुछ चांद वांद नहीं होता है। दूसरा क्या होता है? सूरज से, सूरज का जो मास है, वो जो अदर्स जो प्लैनेट होता है, उससे कई गुना ज़्यादा आता है। लेकिन एक इलेक्ट्रॉन के मास के रिस्पेक्ट में न्यूक्लियस का मास बहुत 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 ही ज़्यादा होता है। तो ये था कुछ basic concept difference similarity dissimilarity solar system और रदरफोर्ड इलेक्ट्रॉन मॉडल का एटॉमिक मॉडल का। तो देखिए, ये बेसिक कॉन्सेप्ट जो उन्होंने दिया, शायद तो नहीं टिक पाया, वो गलत साबित हो गया, लेकिन अगर वो ये स्ट्रक्चर नहीं देता तो हम लोग आगे सोच ही नहीं पाते। आज जो मॉडर्न कॉन्सेप्ट है, वो ही नहीं आता, कभी भी नहीं इन्वेंट होता। तो ये था रदरफोर्ड का कोशिश। रदरफोर्ड ने जो स्ट्रक्चर दिए, जो कॉन्सेप्ट हम लोगों को मिला, इतना। ठीक है, आगे जाके देखेंगे नील्स बोर इसका कैसे इसको सुधारते हैं। ठीक है तो ठीक है, बाय बाय।